वाई रुको, सुबह से कहाँ आया थी? और फोन के स्विचों हारा तुमारा? बैक्टरी डाउन थी, इसलिए। सुबह सुबह छे बचे ये कहके निकलेते कि क्लॉजिंग चल रही है। ओफिस जल्दी जाने। मैं ओफिस ही कहा था। जूट मत बोलो। अरे मैं जूट नहीं बोल रहा। सुबह निकला तो मैं ओफिस के लिए ही था। तीन बार फोन कर चुकी हूँ मैं ओफिस में। सच-चच बताओ का गए थे। और ये बैक किस का है। तुम्हारे कोई हिस्तेदार तो नहीं आ रहा है न। अरे बोलने दोगी तब बताओंगा ना। अब बोलो सुन रही हूँ मैं। कल रात मा और भावी का जगड़ा ओगया। भावी ने कह दिया कि अगर इस घर में रहना है तो मेरे हिसाब से रहना होगा। भावी को कुछ नहीं बोला। सुबह मा ने मुझे फोन किया। यह सब सुनकर मुझे रहा नहीं गया। और मा को लेने गाउँ चला रहे। क्या। तुम मा को यहां ले आए। अरे छोटे भावी के पास शोड़ देते हैं। इस हालात में इने छोटे भावी के पास शोड़ना मुझे ठीक नहीं लगा। इसलिए अपने साथी भाला है। और यह चली भी आई। यह भी नहीं सोचाए कि हमारा किराय का मकान है। और शैर में रहने का खर्च पता है न। अरे गाव में बड़ भाई का खुद का मकान है। खेती भाड़ी भी करते है। और क्या हो गया अगर भावी ने कुछ कह दिया तो। जहां चार बरतन है आवाज तो होगी ही न। यार एक आदमी का कितना खर्चा बढ़ जाएगा। मां हमारे साथ ही रहेंगे। लेकिन वस कुछ देगा। हम बाद में बात करते हैं। हाँ, इस घर में मुझे बोलने का हक तो है ही नी। अब बस, भूख लगी है, खाना लगाओ। खाना ने बनाया मेने। वस तो बगे चावलग रखे थे, मैंने खा लिये। तुम देख लो तुम्हे अपना और मां का क्या करने। मैं सोने जा लियो। आयों। मा, तुम। फिमल, तुम मेरी मा को लेने गए थे। खाना तो, तुम्हे क्या लगा। बेता, इसको लगा के तुम्हे मा को ले आया है। तुचिंता मत कर वेटी, मैं तेरे ना जाया दिन नहीं रहूंगी। मा, तुम ऐसा क्यों कह रही हूँ। यह तुम्हारा है और लड़कों को दोस्त देते हैं। और जागी के बाद बेटे पराये हो जाते हैं। और बेतीयां अपनी रहते हैं। लेकिन यह बूल जाते हैं की बेटों को पराया करने बाली भी एक बेटी हूँर्टी है। यह जीवन चक्र है बेटा अगर हमारी बेटी किसी के बेटे को पराया करेगी तो किसी की बेटी भी हमारे बेटे को पराया करेगी